न्यूज़ रियल है या फेक है, तो ये 100% रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ है। और पिछले बार कुछ ही दिनों पहले Bhilai में भी ऐसा हो रहा था कि आने वाले थे Bageshwar Dham Sarkar, बट कुछ कारणों से वो नहीं आ पाए थे। अब Raipur वालों को राज तिलक की तैयारी करना शुरू कर देना चाहिए। नमस्कार, जय जोहार, मैं हूं आनंद और आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। अपडेट है Bageshwar Dham Sarkar से रिलेटेड। हमारे धीरेन्द्र शास्त्री जी जो हैं पंडित जी, उनसे लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर सामने आई है कि उनके कदम फिर से फिर से Raipur में पड़ने वाले हैं। जी हाँ, दोबारा से Raipur में आने वाले हैं धीरेन्द्र शास्त्री जी। उनके ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज पर तो जो शेड्यूल निकल कर आया है सामने वो ये है कि 30 दिसंबर से 3 January को वो रामेश्वरम कथा में रहेंगे, श्रीमंत हनुमत कथा। 6 January से 8 January को पंजाब में रहेंगे, 10 से 12 January को महाराष्ट्र में रहेंगे, 15 से 19 January को वो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में रहेंगे और हमारे Raipur शहर को वो 3 दिन 4 दिन का समय दे रहे हैं, 23 से लेकर 27 January को। तो ये डेट आप एकदम अच्छे से याद कर लें कि 23 January से लेकर 27 January को Bageshwar dham श्री धीरेन्द्र शास्त्री जी के जो कदम हैं वो Raipur में पड़ने वाले हैं। 23, 24, 25, 26 और 27, टोटल 5 दिन का ये जो समय है वो निकल कर आया है। ये ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज पर है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा ये पेज का आपको लिंक, आप डायरेक्ट जाकर वहां से भी चेक कर सकते हैं कि ये जो न्यूज़ निकल कर आई है वो रियलिटी के साथ है और रियल है। और काफ़ी सारे अच्छे अच्छे अलग अलग कंटेंट आने वाले हैं हमारे चैनल पर। Bageshwar dham जब आएंगे, श्रीमंत हनुमंत कथा करने आएंगे, अपना Raipur में आएंगे, तो हम जाएंगे वहाँ पर कवर करने स्टोरीज, बहुत सारी अलग अलग कंटेंट लेकर आएंगे। और पिछले बार कुछ ही दिनों पहले Bhilai में भी ऐसा हो रहा था कि आने वाले थे Bageshwar Dham Sarkar, बट कुछ कारणों से वो नहीं आ पाए थे, तो फिर से उनके कदम हैं वो Raipur में पड़ने वाले हैं। काफ़ी लोग एक्साइटेड रहेंगे और काफ़ी लोग जाने की सोच रहे होंगे और काफ़ी लोग एक्साइटेड होकर ये देखने आए होंगे कि ये न्यूज़ रियल है या फेक है। तो ये 100% रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ है जो कि ऑफिशियली Bageshwar Dham Sarkar के इंस्टाग्राम पेज पर डला हुआ है और ये बहुत ही खुशी की बात है। अब Raipur वालों को राज तिलक की तैयारी करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि राज तिलक की करो तैयारी, आ रहे हैं भगवाधारी। भगवाधारी से मेरा मतलब आप जानते ही हैं मैं किसे कह रहा हूँ, धीरेन्द्र शास्त्री जी। तो कमेंट कर कर आप ज़रूर बताइए कि आप कहाँ रहते हैं और आप कहाँ से आएंगे Raipur देखने Bageshwar Dham Sarkar को, और आप कितने एक्साइटेड हैं ये भी कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। ये थी एक क्विक अपडेट और एक क्विक न्यूज़ मैं कहना चाहूँगा, इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको चाहता था कि मैं सबसे पहले अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को दे सकूं। और अगर आप Chhattisgarh वासी हैं, अगर आप दुर्ग वासी हैं, अगर आप Raipur वासी हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही कंटेंट बनाते रहता हूँ, जो भी इंफॉर्मेशन रहती है और कहीं अलग सा नया जगह खुला है, कुछ अच्छा ट्रैवल रिलेटेड वीडियोस मैं बनाते रहता हूँ अपने चैनल पर। इंफॉर्मेशन अपने प्रदेश से रिलेटेड जो भी चीज़ों के मतलब डेवलपमेंट से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस हमारे चैनल पर आते रहती है। तो अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अच्छे अच्छे कंटेंट देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और मिलते हैं अगले ही ऐसे ही किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार।